शाजापुर में क्राइसिस मैनेजमेंट की अहम बैठक हुई जिसमें काला पीपल शेत्र में लगातार बर्दे कुरुना मरीजों की संख्या को लेकर जले में एक बार फिर 25 अप्रेल तक के लिए कर्फ्यू की आवधी को बढ़ाया गया है बैठक में राजमंतरी इंदर से परमार सहित कॉंग्रिस विधाय कुनाल चौधरी मौजूद रहे शुकरवार को जला संकर्ट प्रबंदन समू की बैठक संपन हुई बैठक में ऑक्सिजन राम्डी सिविल इंजेक्शन की उपलब दिता कुरोना मरीजों की देखभाल तता अस्पताल प्रबंदन पर चर्चा कर नणे लिये गया साथी बैठक में जले में कुरोना मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए 25 अप्रेल 2021 तक जले की नगरिय शेत्रों में सहित बड़े-बड़े ग्रामिन कजबों में भी कुरोना कर्फ्यू लगानी का अंदने लिया गया तो वहीं काला पीपल विधान सभाशेत्र के पोलाय कला अवर पाला पीपल में कोविट केर सेंटर शुरू किया जाएगा इसके लिए विधाय कुनाल चौधरी ने 25 लाख रुपे विधाय कनेदी से देनी की बात कही अज हमारी जिले की बेठत में इसिके उपर चाह्चा करीं मानी मुष्म liberal के उत्त लिखाता कहीँ जगेंwest काला पीपल के अंदर चौ कोलाय के नदर ढो जगेता का इस साईर्वी से कोलाय के कोविट के सेंटर एर को और इसके लिए मैंने अपनी विधायक नीदी से भी 25 लाग रुपे का आप आश्वस्त करहें कि जिस जगह इंजेक्शन की जड़रत लगे जिस जगह आपको उक्तरण की जड़रत लगे कोई कभी जन्ता के इलाज में नहीं आना चाहिए और आज ताय हुआ है कि कई ना कई दो जगहें पर आइस्थारी रूप से यहां पर कोवीर केर सेंटर खोले जाएंगे और जिसके अंतरकत यहां पर हम लोग बहतर इलाज जन्ता को मिल पाए क्योंकि लगातार जन्मारत पर जिले में 25 अपरेल तक बढ़ाए गए कर्फ्यू में पुर्व की तरह अतिया आवश्यक सेवाओं में छूट जारी रहेगी तो वहीं उलंगन करने वालों के खिलाफ इस बार पुलिस जरूर सकती दिखाएगी काला पीपल से ही संदीप गहलोत के रिपोर्ट